विद्यार्थियों, नवांकुर डिजी लेसन में मैं सुनील भावसार आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। विद्यार्थियों, आज हम Hindi विशिष्ट गद्य खंड के अंतर्गत महापुरुष श्री कृष्ण पाठ के प्रश्नोत्तरों का अवलोकन करेंगे। पिछले वीडियो में हमने इस पाठ की व्याख्या समझी थी। इस निबंध के लेखक प्रसिद्ध निबंधकार वासुदेव शरण अग्रवाल हैं। डॉक्टर अग्रवाल Hindi के प्रतिभाशाली और विचारशील निबंधकार हैं। साहित्य, संस्कृति, जनपदीय एवं प्राचीन साहित्य पर गंभीर एवं श्रेष्ठ निबंध आपके द्वारा लिखे गए हैं। अति लघु उत्तरीय प्रश्न, कृष्ण द्वैपायन को देश किस नाम से जानता है? उत्तर, कृष्ण द्वैपायन को देश महर्षि वेद व्यास के नाम से जानता है। प्रश्न दो, भारतीय साहित्य का एक बड़ा भाग किस के चरित्र से अनुप्राणित है? उत्तर, भारतीय साहित्य का एक बड़ा भाग श्री कृष्ण चरित्र से अनुप्राणित है। प्रश्न तीन, गीता शास्त्र के महान उपदेशक कौन हैं? उत्तर, गीता शास्त्र के महान उपदेशक श्री कृष्ण हैं। प्रश्न चार, कृष्ण, बलदेव और कुंती पांडवों के बीच घनिष्ठ संबंधों का सूत्रपात किस स्थान पर हुआ? उत्तर, कृष्ण, बलदेव और कुंती आदि पांडवों के घनिष्ठ संबंधों का सूत्रपात कुरुक्षेत्र में हुआ। सूत्रपात यानी शुरुआत। प्रश्न पाँच, कृष्ण ने शिशुपाल का वध करके माहिष्मती की गद्दी पर किसे बैठाया? उत्तर, श्री कृष्ण ने शिशुपाल का वध करके माहिष्मती की गद्दी पर उसके पुत्र धृष्टकेतु को बैठाया। महापुरुष श्री कृष्ण के लघुत्तरीय प्रश्न। प्रश्न क्रमांक एक, भारतीय राष्ट्रीय जीवन पर किन दो समकालीन व्यक्तियों के उदात्त मस्तिष्क की गहरी छाप है? उत्तर, भारतीय राष्ट्रीय जीवन पर द्वैपायन कृष्ण और वसुदेव पुत्र कृष्ण के उदात्त मस्तिष्क की छाप है। संयोग से दोनों ही का नाम कृष्ण था। दोनों में अंतर करने के लिए द्वैपायन कृष्ण को आज सारा देश वेद व्यास के नाम से जानता है, जबकि दूसरे वसुदेव श्री कृष्ण को केवल कृष्ण कहकर ही पुकारते हैं। प्रश्न दो, महर्षि वेद व्यास क्यों प्रसिद्ध हैं? उत्तर, महर्षि वेद व्यास ने महाभारत की रचना की। इनके मस्तिष्क की अप्रतिहत प्रतिभा से आज तक हमारे धार्मिक जीवन और विश्वासों का प्रत्येक अंग प्रभावित है। प्रश्न तीन, श्री कृष्ण ने एक दूसरे ही प्रकार के जगत में कब प्रवेश किया? बाल्यकाल की रमणीय लीलाओं को करने के बाद श्री कृष्ण ने एक दूसरे ही प्रकार के जगत में प्रवेश किया। वे वृंदावन त्याग कर मथुरा आ गए। यहीं उनका साक्षात्कार जीवन के कठोर सत्यों से हुआ। प्रश्न चार, मस्तिष्क साधना हेतु श्री कृष्ण कहाँ गए? वहाँ उन्हें क्या लाभ हुआ? मस्तिष्क साधना हेतु श्री कृष्ण सांदीपनी गुरु के गुरुकुल में प्रविष्ट हुए। कुल पुरोहित गर्गाचार्य और काशी के विद्याचार्य सांदीपनी गुरु का श्री कृष्ण पर विशेष प्रभाव था। प्रश्न पाँच, कृष्ण जन्म संबंधी कुछ तथ्य लिखिए। उत्तर, कृष्ण जन्म संबंधी कुछ तथ्य इस प्रकार हैं। उनका जन्म अष्टमी बुधवार रोहिणी नक्षत्र में आधी रात के समय अपने मामा कंस के बंदी गृह में हुआ था, क्योंकि उनके जन्म के भय से ही उनके चरित्र को जानकर उनके मामा कंस ने श्री कृष्ण के माता पिता को बंदी बना लिया था। प्रश्न क्रमांक छः, श्री कृष्ण हस्तिनापुर क्यों गए? हस्तिनापुर जाकर कृष्ण ने क्या किया? श्री कृष्ण पांडवों की ओर से समस्त अधिकारों को लेकर संधि करने के लिए हस्तिनापुर गए। वहां जाकर उन्होंने धृतराष्ट्र की सभा में तेजस्वी भाषण दिया और महाभारत को रोकने के लिए दुर्योधन को पांडवों से संधि करने के लिए समझाया, लेकिन दुर्योधन ने उनकी बात नहीं मानी। महापुरुष श्री कृष्ण पाठ के दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। श्री कृष्ण का बाल जीवन तो एक काव्य ही है, इस उक्ति को सिद्ध कीजिए। उत्तर, कृष्ण का बाल जीवन तो एक काव्य ही है। इस उक्ति का अभिप्राय ये है कि उनके जन्म से लेकर अथवा उनके पूर्व से ही उनके संबंध के अति मानवीय चरित्रों का क्रम आरंभ हो गया था, यानी उनके चरित्र के बारे में सभी लोग जान गए थे। हमारे देश के बाल वर्ग के लिए तो उनकी कथाओं की रसमय सामग्री अत्यंत प्रिय वस्तु हैं, यानी उनके जीवन की कथाएँ बच्चों के लिए काफ़ी लोकप्रिय हैं। यमुना नदी और उसके समीप के पीलू वृक्षों पर लहराती हुई लताओं के कुंज में श्री कृष्ण के बाल चरित्र की प्रतिध्वनि आज भी जीवित कथाओं के रूप में देखने को मिलती है। प्रश्न क्रमांक दो, श्री कृष्ण ने रमणीय बाल चरित्रों की सुखदाई भूमिका के रूप में कौन कौन से कार्य किए? उत्तर, वृंदावन में श्री कृष्ण द्वारा बाल सखाओं के साथ की गई बाल लीलाएँ, यमुना नदी और उसके कुंजों में रची गई क्रीड़ाएँ, यमुना के कछारों में संगीत एवं नृत्य की चेष्टाएँ आदि सुखदाई भूमिका के रूप में की गई थीं। प्रश्न क्रमांक तीन, हस्तिनापुर से संपर्क होने के बाद श्री कृष्ण को जो अनुभव हुआ उसे अपने शब्दों में लिखिए। उत्तर, कंस वध के समय ही श्री कृष्ण अपनी राजनीतिक प्रवृत्ति का परिचय दे चुके थे। हस्तिनापुर की राजधानी के साथ संपर्क होने के बाद उन्होंने यह अनुभव किया कि इस देश में एक बड़ा प्रबल संगठन उन राजाओं का है जो भारतीय राजनीति की प्राचीन लोकपक्षीय परंपराओं के विरुद्ध निरंकुश होकर राज शक्ति का प्रयोग करते हैं और जिनके कारण प्रजा में क्षोभ और कष्ट है। यानी श्री कृष्ण हस्तिनापुर से संपर्क होने के बाद अच्छी तरह जान गए थे कि भारतीय गणतंत्र में एक बड़ा संगठन ऐसे राजाओं का है जो स्वार्थी और अत्याचारी हैं और जनता में उनके कारण दुख व्याप्त है। प्रश्न चार, श्री कृष्ण के बुद्धि कौशल के आगे कौन कौन से अराजक व्यक्तित्व परास्त हुए? तो श्री कृष्ण के बुद्धि कौशल के आगे जरासंध, शिशुपाल, शाल्वराज, भौमनरक, मुर, वाणासुर, कलिंगराज और काशीराज जैसे अराजक व्यक्तित्व परास्त हुए। प्रश्न क्रमांक पाँच, महाभारत का युद्ध भारतीय इतिहास की एक दारुण घटना है। इस उक्ति की सार्थकता में अपने विचार प्रकट कीजिए। उत्तर, महाभारत का युद्ध भारतीय इतिहास की एक दारुण घटना है, यानी बहुत दर्दनाक घटना है। इस प्रलयकारी युद्ध में दुर्योधन की ओर से गांधार, वाल्हीक, काम्बोज, केकय, सिंधु, मद्र, त्रिगर्त आदि देशों के योद्धा लड़े थे। युधिष्ठिर की ओर से विराट, पांचाल, काशी, चेटी, संजय आदि वंशों के योद्धा लड़े थे। ऐसे भयंकर विनाश को रोकने के लिए कृष्ण से जो प्रयत्न हो सकता था उन्होंने किया, पर वह प्रलयकारी युद्ध रुक ना सका। यानी भारतवर्ष के तमाम गणराज इस युद्ध में पांडव अथवा कौरवों की तरफ तरफ से युद्ध करने के लिए आए थे। कहा जाता है कि इस युद्ध में ग्यारह अक्षौहिणी सेना कौरवों की थी और सात अक्षौहिणी सेना पांडवों की तरफ से इकट्ठी हुई थी। अठारह दिन तक ये युद्ध चला था। श्री कृष्ण ने इस युद्ध को रोकने का बहुत प्रयास किया, लेकिन दुर्योधन ने पांडवों को सुई की नोक के बराबर भूमि देने से मना कर दिया था। उसकी इसी हठ के कारण महाभारत का युद्ध हुआ और गुरु द्रोणाचार्य, भीष्म पितामह और तमाम गणतंत्र के राजा महाराजा इस युद्ध में अपने प्राण गवा बैठे। प्रश्न छः, श्री कृष्ण को सोलह कलाओं का अवतार क्यों कहा गया है? उत्तर, श्री कृष्ण भारतीय जनमानस में सोलह कलाओं के अवतार माने जाते हैं। इसका तात्पर्य यह है कि जिस प्रकार भिन्न भिन्न वस्तुओं को नापने के लिए भिन्न भिन्न परिमाण यानी मापक यंत्र होते हैं, उसी प्रकार मानवीय पूर्णता को प्रकट करने के लिए कला की नाप है। सोलह कलाओं से चंद्रमा का स्वरूप संपूर्ण होता है। मानवीय आत्मा का पूर्णतम विकास भी सोलह कलाओं के द्वारा प्रकट किया जाता है। कृष्ण में सोलह कलाओं की अभिव्यक्ति थी, अर्थात मनुष्य का मस्तिष्क मानवीय विकास का जो पूर्णतम आदर्श बना सकता है वह हमें कृष्ण में मिलता है। कलाओं का मतलब होता है मस्तिष्क का विकास। श्री कृष्ण में सारी चारित्रिक विशेषताएं थीं। योग की शिक्षा भी श्री कृष्ण के द्वारा दी गई। क्षत्रिय धर्म का पालन भी उन्होंने किया। इस प्रकार श्री कृष्ण में वे सारे गुण थे जो एक मनुष्य में होना चाहिए। इसीलिए हमारे देश के लेखकों ने श्री कृष्ण को सोलह कलाओं का अवतार माना है। अतिरिक्त प्रश्न, प्रश्न क्रमांक एक, निम्नलिखित शब्दों का समास विग्रह कीजिए। देवकी पुत्र विग्रह, देवकी का पुत्र तत्पुरुष समास, षष्ठी तत्पुरुष समास। कृष्ण चरित्र यानी कृष्ण का चरित्र, षष्ठी तत्पुरुष समास। बंदी गृह यानी बंदी का गृह, षष्ठी तत्पुरुष समास। मेघमाला यानी मेघों की माला, षष्ठी तत्पुरुष समास। प्रतिध्वनि विग्रह प्रति ध्वनि यानी ध्वनि से उत्पन्न होने वाली ध्वनि, अव्ययी भाव समास। सत्य और असत्य बताइए। श्री कृष्ण को सोलह कलाओं का अवतार माना जाता है, सत्य है। कौरवों और पांडवों का युद्ध महाभारत प्रसिद्ध है, सत्य है। गीता शास्त्र के उपदेशक दुर्योधन हैं, असत्य। अर्जुन ने शिशुपाल का वध किया क्योंकि अत्याचारी शासक था, असत्य। श्री कृष्ण भारत की अमूल्य निधि हैं और संस्कृति के गौरव हैं, सत्य। एक शब्द या वाक्य में उत्तर। नंबर एक, द्वैपायन कृष्ण को संसार किस नाम से जानता है? वेद व्यास। उग्रसेन के लोकपीड़ित पुत्र का नाम क्या है? कंस। पांडवों की माता का क्या नाम था? कुंती। श्री कृष्ण मस्तिष्क साधना हेतु किसके पास गए? गुरु सांदीपनि। श्री कृष्ण संधि का प्रस्ताव लेकर कहाँ गए? हस्तिनापुर की राजसभा में। गीता शास्त्र के महान उपदेशक कौन हैं? श्री कृष्ण। विद्यार्थियों, आज के डिजी लेसन में इतना ही। एक नए पाठ के साथ अगले डिजी लेसन में फिर मिलेंगे। धन्यवाद।